क्या दिल्ली में आप पार्टी के सांसद संजय सिंह के बाद अब मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की भी हाथ में हथकड़ी लगने वाली है? क्या पांचवें समन के बाद अब ईडी मुख्यमंत्री को गिरफ्तार कर लेगी? इन तमाम सवालों का जवाब आपको इस खबर के माध्यम से ही मिल सकता है। पहले तो एक झलक में दिल्ली के प्रकरणों पर नजर डालते हैं। दरअसल दिल्ली के शराब घोटाला मामले में आप सांसद संजय सिंह को ईडी ने गिरफ्तार कर लिया है। इससे पहले इसी पार्टी से दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया और फिर सत्येंद्र जैन की भी गिरफ्तारी हुई थी। मगर अब ईडी की गिरफ्तारी पर सवाल खड़े होने शुरू हो गए हैं और ये सवाल खुद SupremeCourt खड़े कर रही है। दरअसल जब सांसद संजय सिंह के यहाँ ईडी की छापेमारी चल रही थी, उसी दिन मनीष सिसोदिया की जमानत याचिका पर SupremeCourt में सुनवाई हुई। सुनवाई करते हुए कोर्ट ने ईडी से सवाल किया कि जब यह आरोप लगाया जा रहा है कि दिल्ली में हुए शराब घोटाले से आप पार्टी को फायदा पहुंचा है, तो फिर ईडी ने पूरे पार्टी को ही मनी लॉन्ड्रिंग मामले में आरोपी क्यों नहीं बनाया? इसके लिए ईडी को अब कोर्ट के समक्ष जवाब पेश करना होगा। वहीं SupremeCourt ने एक दूसरे मामले में ईडी को फटकार भी लगाई है। कोर्ट ने ईडी को नसीहत दी है कि किसी भी मामले में बदले की कार्रवाई नहीं होनी चाहिए, जांच की प्रक्रिया पारदर्शी और निष्पक्ष होनी चाहिए। वहीं कोर्ट ने ईडी को यह भी आदेश दिया है कि किसी आरोपी को गिरफ्तार करने के दौरान उसकी वजह की एक लिखित कॉपी सौंपनी जरूरी है, ताकि लिखित कारणों के आधार पर आरोपी अपने वकील की मदद ले सके। आरोपी को यह बताना जरूरी होगा कि उसे किस आधार पर गिरफ्तार किया जा रहा है। मगर इसमें एक बहुत अहम फैसला सुनाते हुए कोर्ट ने कहा कि अगर आरोपी बार-बार समन करने के बाद भी ईडी के समक्ष हाजिर नहीं होता है तो यह गिरफ्तारी का आधार नहीं बन सकता। अब इससे तो यही लगता है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पांच बार समन भेजने के बाद भी ईडी गिरफ्तार नहीं कर सकती है। पांच बार तो क्या, बार-बार समन करने के बाद भी अब इस आधार पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन गिरफ्तार नहीं हो सकेंगे। समन को लेकर मुख्यमंत्री ने SupremeCourt का दरवाजा भी खटखटाया था। उन्होंने अपनी याचिका के तहत ईडी के समन को ही गैर कानूनी बताया था। सीएम का कहना था कि उन्हें किस कथित अपराध के लिए सबूत पेश करने की जरूरत है, ये नहीं बताया जा रहा है। और तो और उनकी सारी संपत्तियों की जानकारी आयकर और जनता के समक्ष है, तब उन्हें किस आधार पर जमीन घोटाला मामले में पूछताछ के लिए बुलाया जा रहा है। मगर SupremeCourt ने इस याचिका को यह कहकर खारिज, खारिज कर दिया कि मुख्यमंत्री ने एक सीढ़ी स्किप करते हुए कानून का दरवाजा खटखटाया है। उन्हें इस याचिका को पहले हाई कोर्ट में दायर करना चाहिए था, मगर उन्होंने पहले ही SupremeCourt की शरण ली।
एक बात यहाँ गौर करने वाली ये है कि मुख्यमंत्री को भले ही SupremeCourt से राहत प्रदान नहीं की गई, मगर दूसरे केस में हुई सुनवाई के वजह से उन्हें राहत मिलने की उम्मीद नजर आ रही है, क्योंकि मुख्यमंत्री को ईडी के समन को ठुकराने के आधार पर गिरफ्तार नहीं किया जा सकेगा। और तो और अगर उन्हें पूछताछ के दौरान गिरफ्तार कर भी लिया जाता है तो उन्हें उसी वक्त एक लिखित कॉपी भी सौंपी जाएगी, जिसमें गिरफ्तारी की वजह बताई जाएगी। हालांकि एक और गौर करने वाली बात यह भी है कि मुख्यमंत्री ने अपनी याचिका के तहत ये सवाल किया था कि उन्हें किस आधार पर समन किया जा रहा है, ये नहीं बताया गया है। और SupremeCourt ने भी समन के आधार के बारे में कुछ नहीं कहा। वहीं SupremeCourt से याचिका खारिज किए जाने के बाद मुख्यमंत्री ने हाई कोर्ट का सहारा लिया, जहां याचिका में कई छोटी बड़ी गलतियां होने के कारण इसे सूचीबद्ध नहीं किया जा सका। मगर अब सारी गलतियां सुधार ली गई हैं, यानी अब सुनवाई हो सकेगी। सुनवाई की तारीख कल 6 अक्टूबर के लिए तय की गई है। तो क्या अब हाई कोर्ट से मुख्यमंत्री को राहत मिल सकेगी? इस पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आप और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। हमारे चैनल Loktantra19 को ज़रूर से फॉलो और सब्सक्राइब करें। फिलहाल लेते हैं अलविदा। जोहार।